ईरान बना रहा है परमाणु बम, एक नहीं दो नहीं बल्कि तीन तीन परमाणु बम बनाने की तैयारी में ईरान है और इस बात की तस्दीक कर रही है अमेरिका की खुफिया रिपोर्ट। अमेरिका की तरफ से ये बात सामने आई है कि इतने बड़े यूरेनियम का जखीरा ईरान की तरफ से इकट्ठा किया गया है जिससे तीन तीन परमाणु बम बनाए जा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बना दें कि ईरान अभी फिलहाल परमाणु संपन्न देशों की लिस्ट में शामिल नहीं है, मतलब एक भी परमाणु बम ईरान के पास फिलहाल नहीं है, लेकिन कहा यही जा रहा है कि बहुत जल्द परमाणु संपन्नता वाले देशों के लिस्ट में ईरान का नाम भी शामिल होने वाला है। ईरान वैसे भी इस वक्त बौखलाया हुआ है। ये जो परमाणु बम ईरान की तरफ से बनाया जा रहा है, खबरें यही है कि इसका इस्तेमाल वो Israel के ऊपर करने वाला है। हाल के दिनों में हमने देखा किस तरह से Israel ने ईरान के दूतावास के ऊपर हमला किया था, जिसमें जो ईरान के अधिकारी थे उनकी भी मौत हुई थी, कुछ आम नागरिकों की भी मौत हुई थी। और उस वक्त ही ईरान की तरफ से Israel को ये चेताया गया था कि जो गलती तुमने की है, जो हिमाकत तुमने की है, उसका खामियाजा भी तुम्हें भुगतना पड़ेगा। और अब वैसी ही तस्वीर फिलहाल सामने आती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि अमेरिका के खुफिया रिपोर्ट और एक अखबार की तरफ से भी यह दावा किया गया है। बाकायदा इस रिपोर्ट को पब्लिश किया गया है अखबार में, जिसमें यह कहा गया है कि यह बहुत बड़ा खतरा पूरे विश्व के लिए हो सकता है, क्योंकि देखिए परमाणु संपन्नता वाले जो भी देश हैं वो सिरफिरे तो कम से कम नहीं होने चाहिए, या फिर वो तमाम नियमों का जो परमाणु संधियां होती हैं उनका पालन करने वाले होने चाहिए। लेकिन जिस तरह से ईरान Israel को फिलहाल धमकी देता हुआ दिखाई दे रहा है, ये कहता हुआ दिखाई दे रहा है कि जो गलती तुमने की है उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा, इसका मतलब मंसूबे उसके खतरनाक हैं और Israel को पूरी तरह से नेस्तनाबूद करने की फिराक में भी वो बैठा हुआ है। और इसी पूरे दरमियान जबकि Israel और ईरान के बीच में टेंशन बढ़ी हुई है, ये कदम उठाना ये चिंताजनक है न सिर्फ अमेरिका के लिए बल्कि पूरे विश्व के लिए, क्योंकि दो देशों की जंग अभी झेलने की स्थिति में विश्व नहीं है और इसका परिणाम हर किसी को भुगतना पड़ेगा। इसीलिए अमेरिका की भी टेंशन अभी फिलहाल बढ़ी हुई है। देखिए, खबरें ऐसी आई थी जब Israel का हमला हुआ था ईरान के दूतावास के ऊपर कि ईरान हमला करेगा जरूर Israel के ऊपर, लेकिन डायरेक्ट हमला नहीं करेगा। उस समय ऐसी खबरें आ रही थी कि शायद किसी ग्रुप के जरिए जिसे समर्थन ईरान का हासिल हो उसके जरिए Israel पर वो हमला करवा सकता है। इसके पीछे की दो वजह थी। पहला, सीधा युद्ध में ईरान पड़ना नहीं चाहता था, भाई अगर डायरेक्ट अटैक वो कर देगा Israel के ऊपर तो फिर उसकी भी जान पर बनाएगी। और दूसरी बात यह थी कि ईरान कॉन्फिडेंट नहीं था कि मैं Israel पर अगर हमला करूंगा तो मैं जीत ही जाऊंगा, या उधर से जो जवाब आएगा उसका मैं परिणाम भुगतने के लिए या पलटवार करने के लिए तैयार हूं। वो कॉन्फिडेंट नहीं था। लेकिन अब जबकि परमाणु बम बनाने की सुगबुगाहट शुरू हो चुकी है, अब जबकि अमेरिका की खुफिया रिपोर्ट्स ये दावा कर रही हैं कि ईरान परमाणु बम बनाने की दिशा में आगे बढ़ चुका है, तो यह हम सब के लिए घातक है। हालांकि एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि जितना यूरेनियम इकट्ठा किया है ईरान ने वो, और दूसरी बात ये कि परमाणु बम बनाने की उसकी शक्ति छह महीने का समय कम से कम लगना चाहिए। ये एक्सपर्ट का दावा है कि परमाणु बम बनाने के लिए छह महीने का मिनिमम समय चाहिए होगा, लेकिन अमेरिका उसकी खुफिया रिपोर्ट्स ये बात कह रही हैं, चीख चीख कर कह रही हैं कि हफ्ते भर का मात्र समय लगेगा ईरान को परमाणु बम बनाने के लिए। इतना रॉ मटेरियल और इतना यूरेनियम इकट्ठा कर चुका है ईरान।